सभी को प्रणाम। नववर्ष संक्रांति और आने वाले गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएँ, बधाई। जैसा चिदम्बरम सर ने बताया, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष ने आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र बनाने के लिए समिति का निर्माण किया है। चिदम्बरम सर उसके चेयरपर्सन है। मुझे संयोजक की जवाबदारी दी गई है। हम दोनों के अतिरिक्त पंद्रह और सदस्य हैं इस समिति में। समिति के सदस्यों ने अपने विकल्प से कम से कम दो राज्यों को चिन्हांकित किया है। इन राज्यों में वो जाकर सघन विचारों का आदान प्रदान आमजनों से करेंगे, समूहों से करेंगे, संगठनों से करेंगे, पार्टी के कार्यकर्ताओं से भी करेंगे। और सभी प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और कांग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी के अध्यक्षों को भी सूचना दी गई है कि वो अपने माध्यम से ब्लॉक स्तर, जिला स्तर और प्रदेश में भी सुझावों का संकलन करें और जो साथी समिति के जाएँगे उनके साथ भी आदान प्रदान करें और समिति के को अपने जानकारी से वो अवगत करा सकें ताकि ये जो घोषणा पत्र बनेगा ये केवल एक एकेडमिक एक्सरसाइज ना रहे, जिनके लिए घोषणा पत्र बनना है, जिनके हित के लिए घोषणा पत्र बनना है, आम नागरिक देश का, भारत का, वो भी अपनी सहभागिता निभा सके और इस बाबत ये प्रयास किया जाएगा जहाँ आमने सामने भी चर्चा हो सके। जहाँ तक हम नहीं पहुँच पाएँगे या लोग हम तक नहीं पहुँच पाएँगे, उनके लिए आज के तकनीकी युग में ईमेल के माध्यम से और एक वेबसाइट के माध्यम से सुझाव खुले तौर पे आमंत्रित हैं। नब्बे करोड़ से ज़्यादा मोबाइल फ़ोन देश में नागरिकों के हाथों में है। उस माध्यम से भी हमने विचार आमंत्रित किए हैं, सुझाव आमंत्रित किए हैं और जो सुप्रिया जी अभी आपको जानकारी देंगी, एक छोटा सा डेमोन्स्ट्रेशन देंगी कि किस तरह से हम चाहेंगे कि लोगों के सुझाव आ सकें और उनका संकलन करके घोषणा पत्र तैयार हो और अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष जी तक जाकर उनकी सहमति और अनुमति के बाद उसका प्रकाशन हो सके। जितने सदस्य हैं उनको अपने प्रदेशों के अतिरिक्त उनकी रुचि, विशेष रुचि के विषयवार भी जवाबदारी दी गई है कि उन विषयों में जिनमें उनकी विशेषज्ञता है उनकी जानकारियों का भी संकलन करके घोषणा पत्र के लिए वो सुझाव उपलब्ध कराएँ। और आपसे भी ये निवेदन है कि मीडिया के माध्यम से हमारा सहयोग करें देश के निर्माण में आने वाले पाँच सालों के लिए, आने वाले दशकों के लिए। इस घोषणा पत्र के माध्यम से हम आगे बढ़ सकें और आपके माध्यम से लोगों तक पहुंचना, आपके माध्यम से आपके मीडिया हाउसेस के भी सुझाव, आपके व्यक्तिगत सुझाव भी आमंत्रित हैं। इस पहल में आपकी सहभागिता और आपका सहयोग विशेष आमंत्रित है।